हरियानादिय विदा अनसभा चोणा दे लई इस वरी 90 सीटां ते रिकॉर्ड तोड नामजदगी आ होई याने 1500 काट उमीदवारा ने 1770 नॉमिनेशन पर्ची पर इने जिनाद इसमीख्या कीती गई है 16 स्तंबर तक नामजदगी आ होई जा सकते ने इना विच पिवानी विदा अनसभा इलाके तो सब तो वदकत्ती उमीदवारा ते नांगल चोदरी विदा अनसभा इलाके वेच सब तो काट नॉमीदवारा ने नॉमिनेशन फाइल कीते ने कालका ते पंच खुला विदा अंसबा हलके तो 14-14 नरायनगर तो 15 अंबाला केंट विच 16 अंबाला शेर ते मुलाना राख्मा तो 15-15 अंबाला राख्मा तो 11 जगादरी ते यमना ना करतों 16-16 कैथल तो 16 अंबाला शेर तो 18 उमीदवारा ने नामसदगी पर्चे परेने 14 अदकारी पंकज अगरवाल ने जानकारी देंदें दस्या कि जिना उमीदवारा ने चोन लड़नली नॉमिनेशन फाइल किती है 16 स्थमबर तक अपना नामजदगी पर्चा वापस भी ले सकते ने उस्तो बाद नब्यविदा अंसबा हलकियां तो चोन लड़न वाले उमीदवारां दी फाइनल सूची जारी किती जावेगी ओस दिन सबंदेत रिटर्नेंग अधिकारी वलों चोन चेन वी अलोड किते जानगे केंदे साधी एक अखवार दे पत्रकार नाल अमरीका विच जुलम होया उसने अपनी पूरी कहानी पबलीक ते सामने रखिया उसनू कमरे विच बंद करके कुट्या गया अमेरिका की धर्ती पर हिंदुस्तान के एक बेटे को वो भी एक पत्रकार को और वो भी भारतिये संबीधान की रख्शा के लिए काम करने वाले पत्रकार को कमरे में बंद करकर के उनके साथ जो ब्यवार हुआ है क्या ये लोग कंत्र को संभिधान की बर्यादाओं को उजाकर करने वाले विशे क्या अमेरिका की धर्ति पर भारत के प्रत्रकार की पिटाई करके क्या भारत की प्रतिश्चा बढ़ार हो आपके लिए जानना जरूरी है ये लोग कह क्या रहे हैं और उसका नतीजा क्या होगा नेल्फ देश्चलाल कांफरेंस पीडीपी और कॉंग्रेस आर्टिकल 370 को वापस लाना चाहते हैं जम कुश्मीर तो बाद नरेंदर मोधी हर्याना पाउंचे मांच ते पाउंच के पीएम मोधी ने सबतो पहला राम राम दे नारेलाई हर्याना दे विच भी पीएम मोधी दे पहली रैली रही ए रैली कुरक्षेतर दे थीम पार्क दे विच होई नरेंदर मोधी ने कहा के होने कुश्मी ने पहला लोकसवा चोणा दोरान मैं तो आड़े अशीरवाद मंगन आया सी मैं कहा सी के बीजेपी सरकार दे 100 दिन वड़े फैसलेयां वाले होनगे ते हाले 100 दिन पूरे भी नहीं पर साड़ी सरकार ने करीब 15 लाख क्रोडर पई यह दे नवे कम शुरू करवाते तेने लंगे साला मिच केंदे हर्याणा निवेश दे मामले विच कमाई दे मामले विच देश दे टॉप सूब्या विच पांच गया है एस गालदा केंदे मैनू बहुत गर्ब होनदा है असी कॉंगर्स दी सिरकार दा ओध और देखिया ज जी पी ऐसे सिदा आते चल रही है पहला हर्याणा दे विच नौकरी विख दी सी पर्ची खर्ची चल दी सी पर हुण हर्याणा विचे सब नहीं हुंदा असी नौजवाना दी मेनत नू देखके काम चलाओ दे हां मान निया परदान मंत्री जी कहने को और सुनने को मैं यह गीता का सलोक है लेकिन दस सालों से हर्याणा में भारतिय जनता पर्टी की सरकार आपके मार्दर्चन में इसी करम नेवाधी कारस्ते के सिदान्त पर चल रही है हर्याणा चोड़ा नू लेके 12 स्तंबर नू नाम जद गिया दाखल हो चुकिया ने हुड पांच अक्तूबर नू वोटा पैण गिया आठ अक्तूबर नू नतीजे अलान दत्ते जानगे